जे आनिलो प्रेमाधना करुणा प्रचुर। हे ना प्रभु कोथा गेला आचार्य ठाकुर। कहाँ मोरा स्वरूप रूप कहाँ सनातन। कहाँ दास रघुनाथ पतित पावन।
कहाँ दास टच करना पड़ेगा, बंद हो जाएगा।
कहाँ मोरा भट युग कहाँ कबीरा।
कहाँ मोरा भट युग कहाँ कबीरा।
एका काले कोथा गेला गोरा नटराज। पाषाणे कुटिबो माथा अनले पाशिबो। गौरांगा गुनेरा निधि कोथा गेले पाबो। से सब संगीरा संगे जे कोइलो बिलास।
से सब संगीरा संगे जे कोइलो बिलास। से संग न पाइया कांदे नरोत्तम दास। से संग न पाइया कांदे नरोत्तम दास। जे अनिलो प्रेमा धना करुणा प्रचुर। जय वैष्णव ठाकुर वैष्णव ठाकुर वैष्णव ठाकुर जय वैष्णव ठाकुर। Prabhupada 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 जय Prabhupada. Sankalp. Hare Krishna, we like to welcome His Grace Amogh Leela Prabhu.
Hare Krishna. तो आज बहुत विशेष दिन है, आज Srila Jayadeva Goswami जी का तिरुभाव दिवस है, the Divine Disappearance Day of Srila Jayadeva Goswami. तो कई ऐसे महान वैष्णव आचार्य हुए जो कि महाप्रभु के आने के पहले हुए, लेकिन आ, उनकी इन्वॉल्वमेंट लेकिन फिर भी रही है महाप्रभु की लीलाओं में। तो उन्हीं में से एक हैं Srila Jayadeva Goswami. और Srila Jayadeva Goswami करीब 300 साल पहले महाप्रभु के प्राकट्य के 300 साल पहले ही प्रकट प्रकट हो गए थे, लेकिन महाप्रभु ने उनको इंडिकेट कर दिया था, ये, ये उनको आ, संकेत दे दिया था कि वो वास्तव में महाप्रभु की लीलाओं का ही हिस्सा है। तो आज हम थोड़ा उनके जीवन चरित्र के ऊपर प्रकाश डालेंगे और उनसे कुछ सीखने का प्रयास करेंगे, प्रेरणा लेंगे कि किस प्रकार से ऐसे वैष्णव आचार्य जिनमें बहुत प्रगाढ़ प्रेम है भगवान के प्रति, तो उनसे प्रेरणा लेंगे, उनकी शिक्षाओं के ऊपर ध्यान लगाने का प्रयास करेंगे, चर्चा करने का प्रयास करेंगे। ओम अज्ञानतिमिरान्धस्य ज्ञानाञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मिलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः। श्रीचैतन्यमनोभीष्टं स्थापितं येन भूतले स्वयं रूपः कदा मह्यं ददाति सुपदान्तिकं। वन्देऽहं श्रीगुरो श्रीयुतपदकमलं श्रीगुरून् वैष्णवांश्च श्रीरूपं साग्रजातं सहगणरघुनाथान्वितं तं सजीवं साद्वैतं सावधूतं परिजनसहितं कृष्णचैतन्यदेवं श्रीराधा कृष्णपादान् सहगणललिता श्रीविशाखान्वितांश्च। हे कृष्ण करुणा सिन्धो दीनबन्धो जगत्पते गोपेश गोपिका कान्त राधा कान्त नमोऽस्तुते। तप्त कांचन गौरांगी राधे वृंदावनेश्वरी वृषभानुसुते देवी प्रणमामि हरिप्रिये। <clears throat> वाञ्छा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिन्धुभ्य एव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो नमः। जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद। हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे हरे, हरे राम हरे राम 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 हरे हरे। नमो विष्णुपादाय कृष्ण प्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदांत स्वामिनिति नामिने। नमस्ते सारस्वती देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देश तारिणे। मूकं करोति वाचालं पंगुं लंघयते गिरिं। बंगाल का वेस्ट पार्ट है, वेस्ट बंगाल से थे वास्तव में। तो उनका प्राकट्य कैसे हुआ? उनका प्राकट्य हुआ था जगन्नाथ जी की कृपा से। उनके पिताजी का नाम था भोजदेव और उनकी माता का नाम था वामदेवी। तो बहुत समय हो गया था लेकिन इनका कोई पुत्र नहीं था। तो जगन्नाथ जी से इन्होंने प्रार्थना की। तो जिस प्रकार से रे और विष्णु प्रकट हुए, श्री भक्ति सिद्धांत सरस्वती ठाकुर प्रभुपाद प्रकट हुए जगन्नाथ जी की कृपा से, उसी प्रकार से Srila Jayadeva Goswami भी इनको प्रकट हुए। तो इनका जब प्राकट्य हुआ था तो वो प्राकट्य होने से पहले ही जिस प्रकार से रे और विष्णु, तो जैसे ही ये कृपा जब प्राप्त हुई जगन्नाथ जी की, तो भोजदेव इतने इफल्जेंट हो गए थे, इतने ओजस्वी हो गए थे, तेजस्वी हो गए थे कि सब लोग देख करके हैरान होते रहते थे कि ये ये भोजदेव को अचानक क्या हो गया है, इनका कॉम्प्लेक्शन, इनका जो शरीर की कांति है इतनी ज्यादा ओजस्वी तेजस्वी एकदम से कैसे हो गई है। और कभी वो अट्टहास करते थे, कभी हंसते थे, कभी नाम लेते थे, कभी डोलते थे, तो उनका व्यवहार बहुत ही दिव्य हो गया था। क्यों? क्योंकि उनको जगन्नाथ जी की कृपा प्राप्त हो गई थी। और इस प्रकार से एक समय उनके घर में Srila Jayadeva Goswami प्रकट, प्रकट हुए। और Srila Jayadeva Goswami आ, का नाम इसलिए पड़ा, उनका नाम जय करके रखा गया था उनका नाम, क्योंकि जगन्नाथ जी की कृपा से उनको आशीर्वाद मिला था, कृपा मिला था, तो जय जय जगन्नाथ, जो जय जय देव, इस प्रकार से उनका नाम पड़ा। और बचपन से ही उनकी बहुत रुचि थी भक्ति और भक्ति संबंधित चीजों में। उनके दोस्त, उनके मित्र अक्सर बुलाया करते थे, आ जाओ हमारे साथ खेल लो, लेकिन जयदेव कहते थे कि भला खेलने कूदने के लिए थोड़ी ना है ये जीवन, ये जीवन तो आत्म साक्षात्कार के लिए है, ये जीवन तो कृष्ण के लिए है, ये जीवन जो है कृष्ण की लीलाओं का श्रवण करने के लिए है। तो हमेशा वो इस प्रकार से अपने मित्रों को प्रेरित किया करते थे और बचपन से ही उनमें शुद्ध भक्ति के लक्षण प्रकट हो रहे थे। और एक समय जब बचपन में वो स्नान कर रहे थे पासी नदी में, तो उनको वहां पर विग्रह प्राप्त हुए, स्वयंभू विग्रह थे उनके राधा माधव के। तो इस प्रकार से उनको डीटीज भी प्रकट हुए और गंगा माई का भी उनसे बहुत स्नेह था। एक समय तो बल्कि गंगा माई जो है उनके पास आई थी और उनके पास आके बोले कि आप घाट आते हो स्नान करने के लिए गंगा माई में, तो आपके घर के बाहर जो कुआं है मैं अब उसमें वास क्या करूंगी, तो आपको इतना दूर आने की आवश्यकता नहीं है स्नान करने के लिए, आप कुएं में स्नान कर लिया करेंगे तो मैं वहीं, तो आपको गंगा स्नान हो जाएगा। तो इस प्रकार से गंगा माई का भी बहुत आ, स्नेह था Srila Jayadeva Goswami से। और जो भगवान के शुद्ध भक्त होते हैं सारे तीर्थों को आकर्षित करते हैं। जैसे कि Srila Jayadeva Goswami के केस में हम देखते हैं कि गंगा माई स्वयं आकर के उनके घर के कुएं में वास करती थी। उसी प्रकार से हम देखते हैं प्रभुपाद जी के समय, प्रभुपाद जी जब कुंभ मेला में थे तो एक व्यक्ति आया और जल लेकर के उसने प्रभुपाद जी के चरण अभिषेक किया। तो प्रभुपाद जी ने कहा <clears throat> ये क्या आप जल अभिषेक ये ये वाला करने की क्या आवश्यकता है? तो उसने बताया मैं, मैं गंगा का जल स्पेशल लेकर के आया था और मैंने इससे, मैंने सोचा कि आपको अर्पित करूं, तो इसलिए मैंने आपके चरणों का अभिषेक इससे कर दिया। तो प्रभुपाद जी ने कहा गंगा माई तो बहुत पवित्र है, उनका बड़ा ऊंचा स्थान है, आपने मेरे चरणों में क्यों डाल दिया गंगा माई को, ऐसा नहीं करना चाहिए था आपको। तो उस व्यक्ति ने कहा कि देखिए श्रील प्रभुपाद जी आप इतने महान आचार्य हैं और आप प्रचार में इतना बिजी रहते हैं कि आप अक्सर गंगा माई तक नहीं आ पाते, तो गंगा माई की इच्छा थी कि वो आप तक आए, तो उन्होंने मुझे एक निमित्त मात्र बनाया कि मैं आप तक आऊं। तो इस प्रकार से जो भगवान के शुद्ध भक्त होते हैं, जो तीर्थ होते हैं, वो भी उनके पास आना चाहते हैं, उनका आलिंगन करना चाहते हैं, उनको कृपा देना चाहते हैं। तो इस प्रकार से जयदेव गोस्वामी के बाहर, घर के बाहर का जो कुआं था उसमें गंगा माई स्वयं वास करती थी। तो बचपन से उनके <clears throat> उनका आचार व्यवहार जो था बहुत दिव्य था और बचपन से बहुत ही डिटैच थे, विरक्त थे। तो हालांकि उनका घर जो था उसमें धन धनाढ्य और ऐश्वर्य की कोई कमी नहीं थी, लेकिन ये विरक्त रहते थे और किसी प्रकार की कोई आसक्ति नहीं थी। तो धन पड़ा रहता था, तो धन में जो लॉकर था उस पर कोई लॉक नहीं लगता था लॉकर पे, तो ऐसे ही पड़ा रहता था। और ये अपना बैठ करके भजन करते थे, भगवान का नाम लेते थे, भगवान के बारे में पढ़ते थे, श्रवण करते थे, ये इसी में एब्जॉर्ब रहा करते थे। तो एक समय एक डाकू था, उसका नाम था निरंजन। उसने सोचा ये व्यक्ति जो है जयदेव नाम का, ये बहुत विरक्त है, इसलिए इसका खजाना तो आराम से लूटा जा सकता है, तो इसीलिए इसका खजाना लूट लिया जाए बढ़िया रहेगा। कहते कोई बात नहीं है, भोला सा है, धन भी बहुत सारा है इसके पास, तो इसको मैं बेवकूफ़ बना करके इसका सारा धन ले लूंगा मैं। तो उसने क्या किया, एक फर्जी पेपर बनाया और फर्जी पेपर बना करके पहुंच गए जयदेव गोस्वामी के पास कि देखिए आपके पिताजी ने मुझसे इतना इतना लोन लिया था और आपके पिताजी तो चल बसे, लेकिन लोन तो उन्होंने चुकाया नहीं, तो देखिए इतना भारी अमाउंट है। और उसने फर्जी हस्ताक्षर भी कर दिए थे भोजदेव जी के। कहते देखिए आपके पिताजी के हस्ताक्षर हुए हुए हैं, तो इसीलिए अब आपको ये पैसा तो चुकाना पड़ेगा। तो जयदेव गोस्वामी जो है भजन कर रहे थे, उन्होंने कहा देखो ये खजाना पड़ा हुआ है, इसमें कोई लॉक नहीं लगा हुआ है, आप जितना निकालना है निकाल लीजिए जो भी है इस पेपर के हिसाब से। अब हालांकि Srila Jayadeva Goswami क्योंकि एक सिद्ध पुरुष हैं, इसलिए वो जानते थे कि ये सामने वाला व्यक्ति बेईमान है, तो फिर भी उन्होंने कहा कि हाँ देखो ये खजाना पड़ा हुआ है, तो आप जितना आपको लेके जाना आप चले जाओ। क्या ठीक है जी, बड़ा बड़ा धन्यवाद। तो वो चोर ने सोचा है मतलब ये तो काम बहुत ही आसानी से हो गया, इतनी आसानी से मैंने सोचा नहीं था, मुझे लगा था थोड़ा कन्विंस करना पड़ेगा, लेकिन ये तो एक ही डॉक्यूमेंट में कन्विंस हो गए, वाह जी बहुत बढ़िया। तो इसने अच्छे से जा खजाना इकट्ठा करना शुरू किया। बाय the time इकट्ठा कर रहा था, एक व्यक्ति दौड़ता हुआ आया इस निरंजन नाम के आ, आ, इस डाकू के पास। डाकू नहीं था, he was just चोर, थीफ था, चोर था। और आके बोला अरे भाई तेरे घर में आग लगी, तेरी झोपड़ी में आग लग गई है, तेरी झोपड़ी में आग लग गई है। वो तुरंत उसने जो बटोर रहा था वो उसने वहीं का वहीं छोड़ा और वहां से भागा। भाग कर देखा उसकी झोपड़ी जो है राख हो गई, जो कुछ भी था घर में सब राख हो गया। तो आखिर उसने फिर जयदेव गोस्वामी जी से फिर उसने क्षमा मांगी, मुझे क्षमा कर दी। फिर जयदेव गोस्वामी ने कहा आपका जो भी नुकसान हुआ है आप खजाने में से ले सकते हैं। कहते हैं नहीं नहीं नहीं, मैं ये गलती है, मैं <laughs> मैं बिल्कुल नहीं करूंगा। <laughs> तो पहली आग लग गई है, बिल्कुल सही बात है। तो इस प्रकार से बहुत ही दिव्य था उनका चरित्र और एकदम विरक्त थे फ्रॉम the very beginning. तो जब ये शुरू शुरू में जब ये रहा करते थे तो नवदीप में रहा करते थे, तो उस समय इन्होंने दशावतार स्त्रोत लिखा था और दशावतार स्त्रोत जो था बड़ा विख्यात हो गया था कि इस प्रकार से भगवान के जो दश अवतार हैं उनके बारे में व्याख्यान किया। और हम सब उसमें से एक स्टैंजा, चौथा स्टैंजा हम लोग हर रोज गाते हैं। कौन सा है वो? तव कर कमल वरे नखाम अद्भुत श्रृंगम दलित हरिण कक्षिभूतनु भृंगम केशव धृता नर हरि रूपा जय जगदीश हरे। तो दशावतार स्त्रोत जो है वो इतना सुंदर, इतना विख्यात हो गया कि उस समय वहां के राजा जो लक्ष्मण सेन थे, जब उन्होंने सुना तो उनके रोंगटे खड़े हो गए कि इतने सुंदर तरीके से किसने ये अद्भुत रचना की है। तो उनके जो मिनिस्टर थे गोवर्धन, उन्होंने कहा कि जयदेव गोस्वामी के अलावा और कौन हो सकता है जो कि इतनी सुंदर रचना करे, और कौन हो सकता है? कहते अच्छा ठीक है, मैं उनसे जाके मिलना चाहूंगा, कैसे मिल सकते हैं उनसे? तो मिनिस्टर ने कहा देखिए आप इस वेशभूषा में जाएंगे, राजसी वेशभूषा में जाएंगे तो मिलेंगे नहीं, क्योंकि वो देखते हैं कि जो राजसी ठाट बाट वाले होते हैं उनसे वो दूर रहते हैं, भजन में मग्न रहते हैं, तो इसीलिए आप इस रॉयल अटायर में अगर जाएंगे तो हो सकता है वो आपसे ना मिले। तो इसलिए अगर ना आप सिंपल वेशभूषा में जाइए। तो सिंपल वेशभूषा में राजा लक्ष्मण सेन उनसे मिलने के लिए गए, उनको प्रणाम किया और उन्होंने बताया कि मैं ना यहाँ पर पास में मेरा बिजनेस है, तो यहीं से गुजर रहा था, मुझको पता लगा कि आपके जैसे महान संत यहाँ रहते हैं, तो मैं आपसे मिलने के लिए आया था। तो Srila Jayadeva Goswami ने देखते ही पहचान गए कि ना ये भले ही सिंपल क्लोथिंग में आए हैं, सरल वेशभूषा में हैं, लेकिन जो इनकी चाल ढाल है, जो इनकी जो जिनका ऑरा है, हाव भाव है, ये तो किसी राजा के हैं। तो Srila Jayadeva Goswami ने कहा वास्तव में आप लगते तो वैसे राजा ही हैं, कपड़े आपने भले ही सरल पहने हुए हैं, सादे पहने हुए हैं, लेकिन आप कोई राजा दिखते हैं वास्तव। <clears throat> उन्होंने कहा हाँ मैं थोड़ा सा ऐसे प्रांत का एक थोड़ा सा एक राजा हूँ। तो लेकिन जयदेव गोस्वामी ने उनको पहचान लिया कि तो राजा ही हैं। तो उन्होंने कहा कि हमारे प्रांत में हम, मैं चाहता हूँ कि अगर आप आएँ, आप दशावतार स्तोत्र वहाँ पर गाया करें तो हमारे राजपाट की शोभा बढ़ जाएगी अगर आप आएंगे, अगर ऐसा करेंगे तो। तो उन्होंने डांट लगाई, कहते हैं आप क्या समझते हैं, क्या मैं लोकप्रियता के लिए गाता हूं ताकि मैं तारीफें बटोरूं इसलिए गाता हूं मैं? क्या समझ के रखा आपने, क्या आप किसी को भी खरीद सकते हैं आप? जब डांट लगाई तो विनम्र भाव ने लक्ष्मण सेन जी ने कहा कि क्षमा कर दीजिए, ठीक है, अगर आपको लगता है कि राशि ठाट बाट में आपको कष्ट होगा तो मैं आपसे क्षमा चाहता हूँ। आ, तो आप ऐसा कर लीजिए कि ना एक पास में एक स्थान है, चंपाहाटी के नाम का स्थान है, वो बड़ा मनोरम स्थान है, आप वहाँ पर निवास कर सकते हैं, मैं वहाँ पर आकर के आपसे श्रवण किया करूँगा। तो उसके बाद जो Srila Jayadeva Goswami थे उन्होंने कहा कि वास्तव में हे राजा, मैं आपकी परीक्षा ले रहा था, मैं जानता था कि आप राजा हैं, और जैसे ही किसी के जीवन में ऐश्वर्य आता है, वैभव आता है, तो अकड़ भी साथ में आ जाती है। लेकिन मैं देख रहा था कि आप में वो अकड़ है कि नहीं है। मैं देख रहा हूं कि वास्तव में आपका हृदय जो है भक्तों वाला है, इसीलिए आपके द्वारा जो प्रस्तावित वो स्थान है मैं निश्चित रूप से वहां निवास करूंगा, और जब आप आएंगे मैं आपकी खुशी के लिए और जगन्नाथ जी की खुशी के लिए मैं ऐसा, भगवान की खुशी के लिए ऐसा मैं दशावतार स्तोत्र गाया करूंगा। तो इस प्रकार से राजा लक्ष्मण सेन थे, वो इनके द्वारा बहुत प्रभावित हुए। और अब ये रहकर भजन क्या करते थे, और इन्होंने ये डिसाइड किया था कि मैं विवाह नहीं करूंगा, क्योंकि मैरिज is Miraj, marriage जो है तो एक मृग तृष्णा है, तो इसीलिए मैं शादी के चक्कर में तो पढ़ूंगा नहीं, तो इसलिए मैं भजन करूंगा, ब्रह्मचारी रहूंगा। तो ये उनका प्लान था।
लेकिन सबसे ऊपर प्लान किसका चलता है? भगवान का प्लान चलता है। तो भगवान ने सोचा हुआ था नहीं, एक शुद्ध भक्त है जो कि इनके लिए बनी है। So some some marriage are made in heaven but some marriage are made by Lord Jagannath. So marriage होता है हेवन बने या ना बने, लेकिन हाँ जगन्नाथ जी ने अगर डिसाइड किया हुआ है तो फिर तो कुछ नहीं कर सकते। तो इन्होंने तो ये डिसाइड किया था मैं ब्रह्मचारी रहूंगा और मैं गृहस्थ जीवन में नहीं जाऊंगा। गृहस्थ जीवन जो है अंधकूप के समान है, इसीलिए मैं तो नहीं जाऊंगा गृहस्थ जीवन के अंदर, मैं दूर रहूंगा। तो एक भक्त थे, उनका नाम था सुदेव शर्मा। तो ये जगन्नाथ जी के शुद्ध भक्त थे ये, और इन्होंने जगन्नाथ जी से प्रार्थना की कि हे जगन्नाथ जी, मेरे कोई पुत्र नहीं है, मेरे को पुत्री नहीं है, आप कृपा करके मेरे को पुत्र या पुत्री जैसा आपकी इच्छा हो दीजिए। अगर आप मुझे पुत्र देंगे तो मैं आपके जगन्नाथ मंदिर में उसको पुजारी के तौर पे दे दूंगा, मुझे नहीं चाहिए बुढ़ापे की लाठी वाठी, मुझे नहीं चाहिए, मैं उसको आपके मंदिर में दे दूंगा। और अगर पुत्री हुई तो मैं उसको देवदासी के रूप में मंदिर में दे दूंगा, तो वो आपके लिए गाएगी, आपके लिए नाचेगी, आप ही के लिए सब कुछ करेगी। वो मुझे अपने लिए कुछ नहीं चाहिए, मुझे आपकी सेवा हेतु मैं अर्पित करना चाहता हूं अपने एक पुत्र या पुत्री को। तो इसलिए मेरे पास और तो कुछ नहीं है, मेरे पास एक कमल का फूल है जो कि मैं तोड़ करके लेके आया हूं एक गार्डन से, जिसमें कई सारे कमल खिले थे, लेकिन सबसे सुंदर कमल ये था। तो मैं सबसे सुंदर कमल ये लेकर के आया हूं आपके लिए, इसको स्वीकार करिए और मेरी इच्छा पूरी करिए कि मेरे को पुत्र या पुत्री की प्राप्ति हो। पुत्र होगा तो आपके यहाँ पर पुजारी बनेगा, पुत्री होगी तो आपके यहाँ देवदासी बनेगी, इसको स्वीकार करें। और फिर हुआ क्या, फिर जगन्नाथ जी की कृपा से उनको एक पुत्री प्राप्त हुई। और क्योंकि जो कमल यानी पद्म वो दे करके इनको पुत्री प्राप्त हुई थी, तो उन्होंने नाम रखा पद्मावती, उस पुत्री का नाम रखा। अब जैसा सुदेव नाम के इस भक्त ने डिसाइड किया था, निर्णय लिया था कि ये जो भी मेरा पुत्र या पुत्री होगी मैं तो उसको जगन्नाथ जी को दे दूंगा, तो उन्होंने दे दिया। कहते हैं आप अब ये जो पुत्री है ये बड़ी होगी, अब ये बस अब जगन्नाथ जी आपके लिए डिटैच्ड। तो जगन्नाथ जी ने जो है इनको इंगित ये किया कि नहीं, ऐसा नहीं है कि यहाँ पर देवदासी के रूप में, हाँ निश्चित रूप से अच्छी बात है देवदासी के रूप में सेवा की करें, लेकिन मैं चाहता हूँ कि इनका विवाह हो जाए। कहते अच्छा तो प्रभु, लेकिन लड़का कहाँ से ढूंढूं फिर मैं, हमारे यहाँ कोई मैट्रीमोनी तो है नहीं। जगन्नाथ जी ने कहा मेरा है, मैट्रीमोनियल डॉट कॉम मेरा है, मैं जानता हूँ, एक बहुत ही सुयोग्य वर है और उनका नाम है जयदेव गोस्वामी, आप उनके पास जाइए, आप उनसे मांगिए। वो मना करेंगे आपको कि मैं तो ब्रह्मचारी रहूंगा, मैं नहीं करूंगा। कहना नहीं, लेकिन फिर भी कहना नहीं आपको करनी है, करनी है, तो इसीलिए वहां पर आप अपनी बेटी को दे आइएगा। ठीक है जी। अब सुदेव जो है, सुदेव शर्मा गए, अपनी बेटी को लेकर गए और जयदेव गोस्वामी के पास पहुंचे। जयदेव गोस्वामी भजन में मग्न थे, उन्होंने प्रणाम किया। उन्होंने कहा श्री जयदेव गोस्वामी, ये मेरी बेटी आज से आपकी हुई, आप इनके पति हैं, ये आपकी पत्नी है, हरे कृष्णा। और अब जयदेव गोस्वामी ने कहा हमने आठ प्रकार की शादियां सुनी हैं, ये कौन सा शादी का स्टाइल है कि पति पिता खुद आए और कहे ये बेटी आज से आपकी हुई, आप पति हैं, ये आपकी पत्नी है। जगन्नाथ जी ने बोला है हरे कृष्णा, वेरी नाइस।
तो उन्होंने मना कर दिया, कहते नहीं मैं, मैं नहीं कर सकता शादी, मैंने डिसाइड किया मैं शादी नहीं कर रहा हूँ, मैं गृहस्थ जीवन में नहीं जा रहा हूँ। ये देखिए जगन्नाथ जी ने यही बोला था कि वो मना करेंगे, लेकिन फिर भी होनी तो यही है। देखिए आप ये तो मैं लड़की छोड़ के जा रहा हूँ। अरे आप ऐसे कैसे छोड़ के जा सकते हैं, मैं शादी करना ही नहीं चाहता मैं। तो जगन्नाथ जी ने उनको इंडिकेट किया, फिर उनको ये स्फूर्ति दी कि ये पद्मावती हैं, ये शुद्ध भक्त हैं, आप इनसे विवाह करिए। तो फिर जगन्नाथ जी खुशी के लिए फिर उन्होंने गृहस्थ जीवन में प्रवेश किया। लेकिन दोनों की ऐसी जुगलबंदी थी, अमेजिंग। Srila Jayadeva Goswami जब दशावतार स्रोत गाएंगे उस वक्त वो उन्होंने शुरू, शुरू कर दिया था, आ, अम, गीत गोविंद शुरू कर दिया था उन्होंने। तो गीत गोविंद जो है जितना भी किया था, और गीत गोविंद वो अपने जीवन के आखिरी समय तक, आखिरी सांस तक वो गीत गोविंद लिखते रहे एक्चुअली। हर बार new stanzas would get added, इस तरह से उन्होंने गीत गोविंद लिखा। तो उन्होंने शुरू कर दिया था। तो वो जब गाया करते थे तो उनकी वाइफ नाचा करती थी, और जब वे कभी डिक्टेट करते थे तो उनकी वाइफ लिखा करती थी। तो इस प्रकार से दोनों की बड़ी अच्छी पार्टनरशिप थी गृहस्थ आश्रम के अंदर, दोनों बड़े सहयोग के साथ रहा करते थे। तो इस प्रकार से उनका विवाह हुआ और गृहस्थ जीवन में उन्होंने प्रवेश किया। तो एक बड़ा फेमस पास टाइम है जो कि हम उसका नाट्य रूपांतरण भी कर चुके हैं हालांकि। तो जब ये नाइनटीन्थ स्टैंजा में पहुंचे तो उसमें एक स्टैंजा आता है, स्मरल गरल खंडनम मम शिरसी मंडनम देही पद पल्लवम उदारम। तो ये जब आया तो ये जब इसकी स्फूर्ति हुई उनको, तो ये उसको लिखने लगे कि किस प्रकार से भगवान श्री कृष्ण राधा रानी का मान भंग करने के लिए उनके चरणों को अपने शीश पे धारण करते हैं। अब इससे पहले कितनी कंपोजिशंस हुई हैं, कितनी रचनाएं हुई हैं बड़े-बड़े भक्तों के द्वारा कि भगवान के चरण जो हैं वो स्तुति करने योग्य हैं, भगवान के चरणों की ऐसी गाथा है, बहुत बहुत प्रशंसा है। लेकिन वो भगवान श्री कृष्ण जिनके चरणों की सब स्तुति, संस्तुति करते हैं, वो श्रीमती राधा रानी के चरणों को अपने शीश पे धारण कर रहे हैं। ये ना लोग हजम नहीं कर पाएंगे तो बहुत ज्यादा हो जाएगा ये। कहते ये मैं नहीं लिखूंगा, लेकिन ये तो स्फूर्ति भी तो हुई है भगवान से। जब भगवान से स्फूर्ति हुई तो लिखना बहुत जरूरी है, लेकिन ये लिखूंगा लेकिन लोग भला इसको कैसे स्वीकार करेंगे। तो इस पशुपेश में थे कि मैं क्या करूं क्या करूं। तो अपनी पत्नी को बोला कि ना मैं स्नान करके आता हूं, मैं गायत्री करता हूं, गायत्री करके ना मुझे स्फूर्ति आएगी, मुझे क्या करना चाहिए, बड़ी ये धर्म संकट में हूं तो गायत्री करके आता हूं। तो जब स्नान करने के लिए गए तो आप सब जानते हैं जैसे कि भगवान जयदेव गोस्वामी का रूप धर करके आ गए, बड़ी सुंदर उन्होंने माला ही पहनी हुई थी और नृत्य करते हुए आए और घर में प्रवेश किया। तो वाइफ ने देखा, वाइफ तो बहुत खुश हो गए थे, आज पतिदेव बहुत खुश हैं, आज आज मतलब नाचते गाते आए हैं, आज गायत्री बहुत अच्छी हुई लगता है इनकी। तो कहते हैं आप, आप वैसे यूजुअली कस्टम यही होता है कि पहले पति पाते हैं उसके बाद फिर वाइफ आती है।
तो आए, कहते हैं भाई वो मेरा, वो मेरा काम कहाँ है, वो पद्मावती, वो जिसमें मुझे वो पूरा करना है मेरा कार्य ना, वो कहाँ पर है? कहते हैं हाँ वो ये रहा, तो हाँ ये रहा, अच्छा, अच्छा, उसको पूरा कर दिया। ठीक है, उसके बाद फिर आ, कहते हैं वो प्रसाद लो ना, भूख लगी है, प्रसाद पाया और पा करके फिर चले गए। उसके बाद फिर जयदेव गोस्वामी, असली जयदेव गोस्वामी, वो आए। ने कहा तो अब उन्होंने देखा कि ना पद्मावती प्रसाद पा रही है। कहते हैं अरे प्रसाद पा रही हो, क्या हो गया, नाराज हो? कहते क्यों नाराज हो मतलब? कहते हैं अभी तक कभी ऐसा नहीं हुआ कि मेरे प्रसाद पाने से पहले तुमने प्रसाद पा लिया हो, लेकिन आज ऐसा कैसे कि तुम मेरे प्रसाद पाने से पहले प्रसाद पा लिया तुमने? तो पत्नी को लगा पता नहीं आज गायत्री कैसी की, आज अब भी तो आए थे, अब भी यहां पर आए थे। ये कहते हैं जी आप अब भी थोड़े समय पहले तो आए थे यहां पर। कहते मैं कब आया, मैं गायत्री करके आ रहा हूं अभी तो। कहते हैं मैं सोच रही थी गायत्री करके इतनी जल्दी कैसे आए, आप आए भी, वहां बैठ के अपने डेस्क पे कुछ लिखे हुए लिख भी रहे थे। उसके बाद फिर आप जो है बड़े भाव विभोर होकर के फिर आप उठे, फिर आपने कहा अरे भूख लगी है, खा भी लिया आपने, क्योंकि पद्मावती उसी प्लेट में प्रसाद पाती थी जिस प्लेट में जयदेव गोस्वामी प्रसाद पाते थे। अरे ये वही तो प्लेट है, इसी प्लेट में तो पाया आपने प्रसाद। कहते अच्छा मैंने आके पाया। तो मैंने पत्नी से पूछा तुम थकी तो नहीं हुई ना आज? कहते मैं थकी हुई नहीं हूं, लगता है आज आप थके हुए हो, अभी खुद आए आप। ये देखिए पुष्प गिरे हुए, आपके गले में माला थी, मैंने कभी वो माला देखी नहीं आपके गले में, और यहां पर पुष्प भी गिरे हुए हैं, ये देखिए पुष्प देखे जयदेव गोस्वामी ने। कहते अच्छा मैं वहां पर गया था, लिखा था मैंने, दिखाओ मैंने क्या लिखा जरा। वहां देखा लिखा हुआ था स्मरल गरल खंडनम मम शिरसी मंडनम देही पद पल्लवम उदारम, राधिके देही पद पल्लवम उदारम। अच्छा, उन्होंने कहा अच्छा ये व्यक्ति कैसा दिखता, ऐसा दिखता था? कहते हैं हाँ ऐसा दिखता था। कहते हैं अच्छा, बड़ा आकर्षक था। कहते हैं हाँ बहुत आकर्षक था, बहुत उससे उनसे ओजस निकलता। कहते हैं हाँ बहुत तेजस्वी था, ओजस्वी था। कहते हैं अच्छा, और तुम्हारे हाथों से बनाओ प्रसाद। तो कहते हैं हाँ, मेरे से बोले आज पद्मावती आज तुम मुझे अपने हाथों से खिलाओ। मैंने कहा अच्छा पतिदेव बोल रहे अपने हाथों से, ठीक है, तो मैंने अपने हाथों से खिलाया प्रसाद। कहते अरे, उन्होंने फिर अपनी पत्नी का हाथ पकड़ा, उसको सर पे रखा, कहते अरे तुम इतनी सौभाग्यशाली हो कि आज स्वयं कृष्ण आए थे, स्वयं कृष्ण आए थे और स्वयं कृष्ण ने ये ये श्लोक पूरा किया है कि जयदेव गोस्वामी तुम बिल्कुल सही सोच रहे हो, मैं वास्तव में मेरी प्रिय भक्त श्रीमती राधिका के चरणों को अपने शीश पर धारण करता हूं। क्यों? क्योंकि मैं अपने भक्तों की सेवा करना चाहता हूं, मेरे भक्त मेरी सेवा करना चाहते हैं, मैं अपने भक्तों की सेवा करना चाहता हूं, और ये एक दिव्य प्रतिस्पर्धा है हमारे बीच में।
और इसीलिए मैं श्रीमती राधा रानी के चरणों को अपने शीश पे धारण करता हूं। तो इसीलिए ये भगवान ने खुद इस बात को प्रमाणित किया है और इसीलिए उन्होंने इस श्लोक को पूरा किया है। और पद्मावती तुम कितनी सौभाग्यशाली हो कि वो स्वयं आए, उन, वो तुम्हारे सामने थे और तुमने खुद अपने हाथों से उनको प्रसाद खिलाया। और पद्मावती तुम कितनी सौभाग्यशाली हो। और ये बात बार बार स्मरण करते उठते फिर वो बेहोश होते, पद्मावती भी बार बार बेहोश होती फिर खड़ी होती, दोनों का ये हाल था। हरिनाम लेते हुए, भगवान की राम का गुणगान करते हुए, उनकी महानता का स्मरण करते हुए बार बार उठते बेहोश होते, उठते बेहोश होते, ऐसा हाल हो गया दोनों का। फिर उसके बाद भगवान ने दोनों को इंगित किया कि अब आप यहां से जगन्नाथपुरी की ओर प्रस्थान करें। तो उन्होंने कहा कि प्रभु लेकिन ये स्थान बहुत ही दिव्य है और इसी स्थान पर महाप्रभु प्रकट हुए थे और महाप्रभु ने दर्शन दिए थे Srila Jayadeva Goswami को। एक समय जब चंपा हाटी में चंपा जो फ्लावर्स हैं, येलो कलर के फ्लावर्स होते हैं, बड़े सुंदर फ्लावर्स होते हैं, जब उनको कलेक्ट कर रहे थे तो देखा सामने येलो कलर के फ्लावर्स के बीच में महाप्रभु गोल्डन कॉम्प्लेक्शन के साथ, सुंदर वर्ण के साथ भगवान खड़े थे। तो भगवान के उस सुंदर दर्शन को देख करके भाव विह्वल हो गए थे Srila Jayadeva Goswami. तो उन्होंने दर्शन किए और फिर Srila Jayadeva Goswami को महाप्रभु ने जब दर्शन दिए, जिस प्रकार से हमें राधा पार्थसारथी के दर्शन हो रहे हैं इस समय, श्री राधा पार्थसारथी की जय, लता विशाखा देवी की जय, सीताराम लक्ष्मण हनुमान जी की जय, श्री गौर की जय, प्रहलाद नरसिंह देव की जय, श्री प्रभुपाद की जय। तो जब उनके सुंदर दर्शन किए तो महाप्रभु ने कहा कि आप ये जो गीत गोविंद लिख रहे हैं, जब ये पूर्ण हो जाएगा तो मैं इस गीत गोविंद को बहुत रेलिश किया करूंगा, बहुत इसका आस्वादन किया करूंगा। और एक समय आएगा जब आपका ये गीत गोविंद जगन्नाथपुरी में मेरे जो रूप है, जगन्नाथ जी के रूप में, मैं उसको हर रोज सुना करूंगा, सुबह और शाम सुना करूंगा मैं इसको। तो ये ऐसी भविष्यवाणी महाप्रभु ने अपना दर्शन देकर के की थी, Srila Jayadeva Goswami को की थी। तो अभी भगवान की आदेश से अभी जगन्नाथपुरी शिफ्ट होने का इनका प्लान बना। तो इस प्रकार से जो गीत गोविंद है, फिर इसकी रचना करते करते ये जो स्मरण गरल खंडनम, फिर ये फाइनली इस तरह से ऐड हुआ। और फिर इसमें और भी बाद में पैराग्राफ्स थे जो कि Srila Jayadeva Goswami ने इसमें ऐड किया। और भगवान जगन्नाथ को इतना पसंद है ये कि जगन्नाथ जी को अगर उठाया जाता है, वैसे जगन्नाथ जी जो है he sleeps just for three hours, उसमें जो ऐसे सोते नहीं है, उसमें देवी देवता आकर के उनकी पूजा अर्चना करते हैं, but he loves it very very much, बहुत ज्यादा पसंद है उनको गीत गोविंद नाम की जो कंपोजिशन है। और कई ऐसे स्थान हैं जहां पर गीत गोविंद भगवान की प्रसन्नता के लिए गाया जाता है। इनफैक्ट एक समय आ, कुछ चोर थे, वो एक घर में चोरी करने के लिए गए, एक भक्त के, एक, एक मंदिर में उन्होंने चोरी की। चोरी की तो काफी सामान इकट्ठा किया, तो चोरी करके जब काफी सामान इकट्ठा हो गया तो उसमें देख रहे थे क्या आ गया, इतने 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 हीरे आए, इतने मोती आए, इतने ये आए, इतने वो आए। तो उसमें ना शालिग्राम शिला भी आ गई। उन्होंने कहा ये काला पत्थर क्या है? कहते ये पता नहीं क्या है यार, सब बटोर रहे थे, ये भी आ गया साथ में। कहते चलो इसको तो खैर बेच देते हैं, तो किसी काम का है नहीं। तो उन्होंने एक मोची को दे दिया। मोची जो है ये जगन्नाथपुरी में रहा करते थे मोची। अब ये मोची क्या करता था, इस शालिग्राम शिला से जूते वो रिपेयर करता था। सुनने में काफी दर्द होता है कि ऐसा मोची करता था, लेकिन उस समय ना ये जो गीत गोविंद था बहुत फेमस हो रखा था जगन्नाथपुरी में। तो इसीलिए जब वो जूते मेंड करता था तो जूते मेंड करता था तो ये गीत गोविंद बोलते बोलते करता था। स्मरण करला ठक ठक खंडनम मम शिरसी ठक ठक अंडनम ठक ठक, ऐसे करके जूते वो रिपेयर करता था। तो एक समय एक ब्राह्मण आया वहां पर, उसने देखा, अरे कहता है तू पता है क्या कर रहा है? कहता है क्या कर रहा हूँ, जूते जूते रिपेयर कर रहा हूँ। आपको सीखना है, मैं सिखा सकता हूँ। कहता है अबे मूर्ख आदमी, जिससे तू कर रहा है वो शालिग्राम शिला है, शालिग्राम जो है भगवान का रूप है एक तरह का, और तू क्या कर रहा है? कहता अच्छा, कहते इधर दे इसको। और फिर शालिग्राम शिला उससे ले ली। अब ले करके जो है उन्होंने पूजा अर्चना करनी शुरू कर दी। शालिग्राम शिला ने आ करके उस ब्राह्मण को बोला कि देखो आप ना मुझको ना वापस कर दो उस मोची को। कहते क्यों, वो कहाँ जूते ठीक करता था और मैं आपकी पूजा अर्चना कर रहा हूँ। कहता वो करता था, लेकिन ना वो गीत गोविंद सुनाते सुनाते वो रिपेयर करता था, मैं तो मेरा ध्यान तो गीत गोविंद में रहता था, तो इसलिए मुझको तो वापस ही कर। कहता है प्रभु मैं गीत गीत गोविंद आपको सुना दिया करूंगा, लेकिन आप वापस मत जाइए, आप यहीं पे रहिए। पर सब गीत गोविंद जो है भगवान को बहुत अधिक प्रिय है। तो एक समय तो ऐसा हुआ कि Srila Jayadeva Goswami ये वर्स जब लिख रहे थे तो उसको पूरा करना चाह रहे थे, तो स्वयं भगवान आए और भगवान ने आ करके ये जो गीत गोविंद है इस, इसका ये जो पैराग्राफ था जिसमें कि आम, इस बात का वर्णन आ रहा है कि किस प्रकार से भगवान श्री कृष्ण राधा रानी के चरणों को शीश पर धारण करते हैं। ऐसे एक समय यही हुआ कि जब ये पता लगा कि जब ये गीत गोविंद जो है भगवान को इतना पसंद है, तो ये डिसाइड किया कि ना हम साड़ियां लेंगे और साड़ियों के ऊपर भगवान के जो कपड़े हैं जिससे जो भगवान को लपेटे जाते हैं उनके ऊपर गीत गोविंद जो है हम उसको सिलेंगे और सिल करके भगवान के ऊपर लपेटेंगे उसको। ये ऐसा प्लान था। अब ये प्लान था तो हुआ क्या, गीत गोविंद में बीच में एक पैराग्राफ ये आता है कि किस प्रकार से भगवान श्री कृष्ण हैं और रासलीला वो छोड़ के गए हैं और श्रीमती राधा रानी के विरह में हैं, राधा रानी आगे आगे हैं, कृष्ण पीछे पीछे हैं, उनके पीछे गोपियां हैं। इस प्रकार से एवरीवन is feeling separation. तो उस विरह के भाव को व्यक्त करते करते Srila Jayadeva Goswami जो थे वो मूर्छित हो गए। मूर्छित हो गए तो जो जो लोग सिल रहे थे कहते अरे अब आगे क्या लिखें, कहते जयदेव गोस्वामी तो मूर्छित हो गए, अब इनको वापस होश में कैसे लेकर के आए, अब क्या करें। कहते अरे अभी काम तो रुक गया। तो तभी जो है एक, एक और ब्राह्मण वहां पर आए, बड़े तेजस्वी ओजस्वी यंग ब्यूटीफुल डार्क कॉम्प्लेक्शन के ब्राह्मण थे। उन्होंने कहा बाकी मैं लिखवा देता हूं, बाकी तो मैं लिखवा दूंगा आपको। कहते हैं अच्छा आप लिखवा देंगे, आपको ऐसे पता? Srila Jayadeva Goswami ने जब गीत गोविंद लिखा है तो गीत गोविंद वही तो डिक्टेट कराएंगे। कहते हैं अरे मैं उनका बड़ा भाई हूं, मेरा नाम कृष्णदेव है, मैं, मैं पूरा करा दूंगा। कहते, कहते अच्छा, हमने तो कभी सुना नहीं जयदेव गोस्वामी के कोई बड़े भाई भी हुए हैं कृष्णदेव करके। कहते हैं अरे इस गांव में नहीं रहता ना, दूसरे गांव में रहता हूँ, मिलने के लिए आया था, उसे मुझे पता लगा वो बता रहे हैं गीत गोविंद, तो चलो हम भी जाके सुन लेते हैं। क्या हो गया भाई, मूर्छित में अवस्था में, कहते कोई बात नहीं, बड़ा भाई बाकी काम कर देगा। उसके बाद बाकी जो गीत गोविंद था कृष्णदेव, जो कि स्वयं भगवान श्री कृष्ण है वास्तव में, कृष्णदेव ने बाकी गीत गोविंद उसको रिसाइट किया, उसको बोला और फिर उनको सिला गया। और इस प्रकार से भगवान जगन्नाथ जी के चारों ओर वो जो साड़ी होती है, जो कपड़ा होता है, जो लपेटा जाता है, it became ready. और इस प्रकार से बारह साड़ियां तैयार की गई थी कि अगर एक अगर मैली हो जाए और वो धोने के लिए चली गई तो then Jagannath becomes very restless. कहते हैं, अरे वो गीत गोविंद कहाँ है, वेयर is that गीत गोविंद? तो इस प्रकार से गीत गोविंद भगवान को बहुत प्रिय था। और एक समय ऐसा हुआ कि आ, किसी ने बात शुरू कर दी कि कहते ये तो देखिए तो सहजिया बात है, तो ये गीत गोविंद सुनाना, ठीक है, ये, ये तो सहजिया बात है, ये तो ये सब, ये सब नहीं करना चाहिए हमको, तो जो वैदिक विधि है उसका पालन करते हुए जगन्नाथ जी की पूजा अर्चना करनी चाहिए। ये गीत गोविंद के बीच में किस, किसने शुरू कर दिया जी, कौन है, किसने ये शुरू किया, ये सब, ये सब नहीं करना चाहिए। तो एक समय जो ब्राह्मण जो कि सुबह और शाम गीत गोविंद सुनाया करते थे, तो ये थोड़ा डाउट आ गया कि फिर गीत गोविंद सुनाए ना सुनाए, बाकी पूजा अर्चना, भोग लगाना, श्रृंगार करना, बाकी सब एकदम फर्स्ट क्लास चल रहा था। लेकिन ब्राह्मण ने जब डाउट में आकर के एक दिन क्या किया, गीत गोविंद भगवान को नहीं सुनाया, जगन्नाथ जी को। अगले दिन क्या हुआ, अगले दिन जब ऑल्टर खोला गया, अगले दिन जब ऑल्टर खुला तो जगन्नाथ जी के यहाँ पर मिट्टी लगी हुई है, जगन्नाथ जी के कपड़े फटे हुए हैं, जगन्नाथ जी की यहाँ पर झाड़ियां पड़ी हुई हैं, ऐसे, ऐसी अवस्था में जगन्नाथ जी मिले। तो ये बात पता लग गई राजा को कि इस प्रकार से जगन्नाथ जी के ऊपर मिट्टी लगी हुई थी, जगन्नाथ जी के कपड़े फटे हुए थे, जगन्नाथ जी को भी झाड़ियां लगी हुई थी, पत्ते लगे हुए थे। ये बात पता लगी, उन्होंने कहा कि देखो अगर ऐसा हुआ है यानी कि पुजारी लोग भगवान की सेवा ठीक से नहीं कर रहे हैं, इसलिए सारे पुजारियों को मृत्यु दंड दिया जाएगा। अब सारे पुजारी तो थर-थर कांप के, तो हम तो अच्छी खासी पूजा अर्चना कर रहे हैं, अभी मृत्यु दंड का क्या करें? कहते हैं, राजा ने कहा ना, भगवान की सेवा में जो कॉम्प्रोमाइज करे उसके लिए मृत्यु दंड ही है। Thank God ऐसे राजा अभी नहीं है, नहीं, नहीं तो हमारा तो मृत्यु दंड हो चुका होता कब का, हम तो लापरवाही कर जाते हैं भगवान की सेवा में। तो राजा ने कहा मृत्यु दंड। अब ये सारे के सारे पुजारी थे जगन्नाथ जी के आगे घुटने टेक करके प्रार्थना की, अरे जगन्नाथ जी हम तो सेवा अर्चना करते हैं आपकी, लेकिन अब ये कहां से आप आए मिट्टी ऑल्टर के अंदर, हमें नहीं पता, आप, आप ही हमारे प्राणों की रक्षा करिए, हम आपके सेवक हैं। अभी राजा ने तो डिक्लेयर कर दिया, आप क्या करें? तो फिर जो जगन्नाथ जी थे वो आए राजा के स्वप्न में और राजा को बताया कि वास्तव में इसमें पुजारियों का दोष नहीं है, ये बात फला फला व्यक्ति ने फैलाई कि गीत गोविंद जो है सहजियाइज्म है, इसीलिए गीत गोविंद नहीं सुनाना चाहिए, हमें तो वैदिक प्रणाली से भगवान जगन्नाथ जी की पूजा अर्चना करनी चाहिए। लेकिन गीत गोविंद मुझे इतना प्रिय है कि पास का एक गार्डन है, उसमें जो गार्डनर है उसकी बेटी वो गीत गोविंद गा रही थी, तो मैं इतना ज्यादा भाव में आ गया कि मैं ऑल्टर छोड़ करके भागा, विग्रह रूम में छोड़ करके भागा। और भागा तो उसमें कभी तो मिट्टी में रेंगा, कभी कभी उठ, कभी उठा, कभी मैं मूर्छित हुआ, और इस अवस्था में कहीं मेरे ऊपर मिट्टी लगी, कभी झाड़ियां लगी। और तुम वहां जाओगे ना, वहां पर मेरे कपड़े मिलेंगे तुमको, तो वहां झाड़ियों में उनके दुपट्टे का कपड़े का टुकड़ा, तो उनकी धोती का टुकड़ा, ये वहां पड़े मिले। और मैच किया, कहता है हाँ तो वही मैचिंग है, तो भगवान की ड्रेस से मैचिंग है, तो सेम है तो। तो भगवान, तो इसीलिए फिर भगवान ने कहा कि इसीलिए please make, please ensure that every day in the morning, in the evening there should be Geet Govind. सुबह और शाम गीत गोविंद का पाठ होना चाहिए, जो जयदेव गोस्वामी ने लिखा है। और जयदेव गोस्वामी मुझे बहुत प्रिय हैं और इसके अंदर उन्होंने प्रेम भरा है अपना इस गीत गोविंद के अंदर, इसीलिए मुझको श्रवण करना है इसका। तो इस प्रकार से इस बात तो कंसोलिडेट हो गई कि ये कोई सहजियाइज्म नहीं है। अगर जगन्नाथ जी को पसंद है गीत गोविंद तो गीत गोविंद के बारे में चलेगा भाई वो तो। तो इस प्रकार से ये बात पक्की होगी कि गीत गोविंद क्या की का जो पाठ है वो सुबह शाम चलना चाहिए। तो एक समय राजा के मन में ये भाव आया, राजा ने सोचा कि ना गीत गोविंद जो है ये भगवान को बड़ा प्रिय है, क्यों ना मैं भी अपना एक गीत गोविंद लिखूं। तो राजा ने लिखा अभिनव गीत गोविंद। उन्होंने जो है बहुत ध्यान लगा करके और फिर उन्होंने एक अभिनव गीत गोविंद वो भी लिखा उन्होंने। तो उन्होंने फिर पंडों को बोला देखो इतने समय से गीत गोविंद चल ही रहा है ना जयदेव गोस्वामी का, अब थोड़ा हमारा चलाओ, तो अब हमारा अभिनव गीत गोविंद हमारा ही चलना चाहिए। अब ये जब बोलने के लिए गए तो ना, तो जगन्नाथ जी ने पुजारियों के हृदय में ना दिया कि ना नहीं वो गीत गोविंद जयदेव गोस्वामी वाला गीत गोविंद, तो पढ़ा पढ़ रहे थे कि ना, पढ़ते पढ़ते ना मिस्टेक कर रहे थे, बोल नहीं पा रहे थे ठीक से। तो उन्होंने कहा चलो यार वो वही वाला गीत गोविंद ले लेते हैं। तो ये बात राजा को पता लग गई कि मेरा अभिनव गीत गोविंद जो है वो नहीं पढ़ रहे तुम, फिर से पुराने गीत गोविंद पे आ गए। अब राजा बड़े क्रोधित हुए, क्या करें जी। हरे कृष्णा, माताओं से अनुरोध है, माताओं को भगवान ने बहुत शक्ति दी है, उसका दुरुपयोग ना करें। तो अब ये बात आई अभिनव गीत गोविंद, तो फिर राजा ने कहा चलो ठीक है, अगर ये बात आ रही है कि जयदेव गोस्वामी का गीत गोविंद या मेरा गीत गोविंद, तो ऐसा करते हैं दोनों रख देते हैं, भगवान जगन्नाथ जी को जो पसंद होगा उठा लेंगे। और उनको बड़ा आत्मविश्वास है कि ना मेरा, मेरा भी जो अभिनव गीत गोविंद है मेरा भी बहुत अच्छा है, जयदेव गोस्वामी का भी अच्छा है, पर मेरा भी अच्छा है, काफी अच्छा है मेरा भी। तब तो हुआ कि ये रखा गया भगवान के आगे अभिनव गीत गोविंद और जयदेव गोस्वामी जी का गीत गोविंद। अगले दिन सुबह जब ऑल्टर खोला गया तो सारे जगन्नाथ जी के पूरे विग्रह के ऊपर गीत गोविंद के जो पर्चे थे, जो कि जयदेव गोस्वामी गीत गोविंद थे, वो रखे थे। और विशेष रूप से स्मरण गल खंडम वाला जो था, जो वो वाला पत्र जो था, वो उनके हृदय पर रखा हुआ था, वो यहाँ रखा हुआ था। बाकी जो है पूरा उन्होंने जगन्नाथ जी कवर्ड है और सामने पड़ा अभिनव गीत गोविंद एज it is, यथारूप। तो ये बात पता लगी राजा को। तो राजा ने कहा ठीक है प्रभु, आपको हमारा अभिनव गीत गोविंद तो हमारा पसंद नहीं है आपको, तो हम भी फिर जी के क्या करेंगे फिर, तो ठीक है फिर। और वो समुद्र की ओर चल दिए राजा की, भाई हमारे जब गीत गोविंद हो गया, रिजेक्ट ही हो गया जब भगवान से, तो हम जी के क्या करेंगे फिर, हम तो मरते हैं फिर, और क्या देते हैं, प्राण देते हैं, अपना प्राण खत्म करते हैं और क्या। चल दिए समुद्र की ओर। तो जगन्नाथ जी पीछे से आए, उन्होंने रोका राजा को, कहते हैं अच्छा रुक जाओ रुक जाओ। कहते हैं अच्छा मैं क्या करूंगा, तुम्हारे गीत गोविंद में से बारह श्लोक लूंगा अभिनव गीत गोविंद में से, उनको फिर मैं जयदेव गोस्वामी के जो गीत गोविंद है उसमें ऐड कर दूंगा, ठीक है, अब तो ठीक है। कहता हाँ फिर ठीक है। तो इस प्रकार से राजा ही वाज सेव्ड। पर वो बारह श्लोक कौन से हैं पूरे गीत गोविंद के अंदर जो कि राजा के हैं, जो कि पूरे गीत गोविंद में है, लेकिन कोई नहीं जानता, ये सिर्फ और सिर्फ जगन्नाथ जी ही जानते हैं कि जयदेव गोस्वामी गीत गोविंद के अंदर राजा के कौन कौन से अभिनव गीत गोविंद के हैं बारह श्लोक। पर वो उन्होंने वही चुने जो कि पूरे गीत गोविंद के अंदर उसके भाव के साथ मैच करते हैं, जिससे नोबडी can see कि ना ये भाव थोड़ा यहाँ अलग हो रहा है, ये राजा वाला होगा, ये जयदेव वाला होगा। नोबडी नोज, कोई नहीं जानता इस बारे में, सिर्फ और सिर्फ जगन्नाथ जी जानते हैं। तो इस प्रकार से अभिनव गीत गोविंद को भी भगवान ने स्वीकार किया आ, राजा के द्वारा जो कि रचित था। इसी प्रकार से एक मुस्लिम एक आ, सोल्जर था, वो नमाज पढ़ा करता था, लेकिन जहां पर Srila Jayadeva Goswami जब वो रिसाइट किया करते थे गीत गोविंद को, तो गीत गोविंद में उसका बार बार मन जाता था। नमाज पढ़ते पढ़ते अल्लाह अल्लाह बार बार उसका मन जो है गीत गोविंद की ओर जाया करता था। तो एक समय वो आके खड़ा हो गया जयदेव गोस्वामी घर के बाहर। तो जयदेव गोस्वामी के दरवाजे के बाहर नॉक किया उस मुस्लिम जो सोल्जर था। उसने कहा ये जो आप गीत गोविंद गाते हो ना, ये मुझको भी सीखना है। तो जयदेव गोस्वामी ने कहा लेकिन आप तो मुसलमान है ना, इसलिए आपको इसमें कोई आपत्ति नहीं है ये गीत गोविंद को गाने में, इसको सीखने में। कहते ना, हम लोग क्या मुस्लिम क्या हिंदू, ये सब तो शरीर की बातें हैं, हम तो वास्तव में रूह हैं, आत्मा है, और रूह का कोई धर्म नहीं होता, हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई कोई कोई धर्म नहीं होता। तो जयदेव गोस्वामी ने कहा क्योंकि अब तो आप शरीर के धरातल से आगे आ चुके हैं, इसलिए आप गीत गोविंद सुनने के अब आप योग्य हो गए हैं। तो यानी कि गीत गोविंद हम कब सुन सकते हैं? हाँ, तो कम से कम ये तो माने कि हम शरीर नहीं है, हम तो आत्मा है, कम से कम ये तो मानना बहुत जरूरी है। तो उसके बाद उन्होंने गीत गोविंद सुनाना शुरू किया, सिखाया, इस मुस्लिम सोल्जर को सिखाया, और इस मुस्लिम, मुस्लिम सोल्जर ने इतने हृदय से सुना इसको कि बहुत जल्दी उनको गीत गोविंद पूरा याद हो गया।
लेकिन अभी जो मुस्लिम सोल्जर था उसको ये लगता था कि मैं लेकिन पाठ करूंगा तो कब करूंगा, इसका पाठ कब करूंगा मैं, कब करेंगे इसका पाठ, क्योंकि तो लड़ाई पे जाते हैं, अक्सर लड़ाई पे जाना पड़ता है, तब मैं कैसे ये पाठ करूंगा, क्योंकि ऐसा कोई समय ये व्यक्ति बिताना नहीं चाहता था कि गीत गोविंद का स्मरण ना करें। गीत गोविंद इतना प्रिय था इस मुस्लिम सोल्जर को, सैनिक को। तो उन्होंने जाके रिक्वेस्ट की जयदेव गोस्वामी जी से कि ना आप बताइए कि मैं कब गाया करूं इसको, क्योंकि मैं चाहता हूं ऐसा कोई समय ना बीते, ऐसा कोई क्षण ना बीते जिसमें मैं गीत गोविंद के साथ का स्मरण ना कर रहा हूं। तो फिर आ, उन्होंने कहा कि ना जब आप जब घुड़सवारी जब आप कर रहे होते हो, ठीक है, तो जब आप किसी योद्धा से नहीं लड़ रहे होते तो जब बीच में गैप आता है ना, योद्धा अनदर योद्धा, बीच में जब गैप आता है तो तब आप गीत गोविंद गाया करो। लेकिन साथ ही जयदेव गोस्वामी ने कहा कि ना आप एक और कार्य जरूर करना, जब आप इस तरह से जब जाओ घोड़े पे और गीत गोविंद का, का स्मरण कर रहे हो तो ना थोड़ा सा पीछे होकर बैठना, घोड़े पे थोड़ा पीछे होकर बैठना। कहते हैं क्यों? तो जयदेव गोस्वामी ने कहा कि ना जब कभी भी गीत गोविंद का उच्चारण होता है तो जगन्नाथ जी वहां पर दौड़े चले आते हैं, तो इसलिए आपके घोड़े पे जगन्नाथ जी भी आएंगे, तो इसीलिए आपको जगन्नाथ जी के लिए जगह बनानी पड़ेगी, तो इसीलिए घोड़ा चलाना तो थोड़ा सा पीछे होकर बैठना ताकि जगन्नाथ जी आगे आके बैठ सकें। कहते हैं अच्छा ठीक है जी। तो एक समय जो है तो मुस्लिम सोल्जर था, एक बार ऐसी गया जब एक यात्रा पे, तो, तो अब गीत गोविंद जब गाने लगा तो गीत गोविंद जब गाने लगा तो ना बैठे बैठे ही घोड़े से ना थोड़ा सा पीछे हो गए वो। कहते अरे अरे तो याद आया, कहते अरे मेरे को खुद को जगह बनानी चाहिए थी, भगवान ने जगह बनाई फिर अपनी कि थोड़ा पीछे हो जाओ जी, मैं आ गया हूँ। जब गीत गोविंद का जब यहाँ पर उच्चारण होता है तो जगन्नाथ जी वहां पर आ जाते हैं, तो जगन्नाथ जी आ गए। और ही could also feel कि ना लगाम जो है मैंने नहीं पकड़ी हुई, दो और कोमल हाथों ने पकड़ी हुई है। तो इसलिए लगाम वो पकड़ते थे लेकिन बड़ा हल्के पकड़ते थे, कहते चलाने वाले तो यही हैं, तो मैं जो है गीत गोविंद सुनाऊंगा, ये गीत गोविंद सुनेंगे, जहां इनको फिर चलाना है फिर ये चलाएंगे। तो इस प्रकार से जगन्नाथ जी खुद उस मुस्लिम सैनिक के घोड़े पे आगे बैठा करते थे। क्यों? क्योंकि मुस्लिम सैनिक ये गीत गोविंद का पाठ किया करता था, तो इसको, इसको श्रवण करने के लिए जगन्नाथ जी इनके पास रहा करते थे। और फिर ये फॉर the sake of मतलब फॉर्मेलिटी के तौर पे, औपचारिकता के तौर पे ये सैनिक लगाम को पकड़ा करता था, लेकिन एक्चुअली घोड़ा चलाया करते थे तो जगन्नाथ जी चलाया करते थे। इसलिए, सिर्फ इसलिए, क्यों? क्योंकि ये मुस्लिम सैनिक है, ये गीत गोविंद का बड़े सुंदर तरीके से उच्चारण करता है। तो इस प्रकार से बहुत ही प्रिय था जगन्नाथ जी को ये गीत गोविंद। और आ, एक समय क्या हुआ, अभी जो राजा थे जो सुना करते थे गीत गोविंद सुना करते थे श्री जयदेव गोस्वामी से हर रोज, तो एक समय राजा इतने खुश हुए कि आप इतने निस्वार्थ भाव से आप जगन्नाथ जी की खुशी के लिए आप गीत गोविंद गाते हैं, मैंने सोचा हुआ है कि ना आपको, मैं आपको देना चाहता हूं कुछ। और उसने बहुत सारा धन, बहुत सारा खजाना श्री जयदेव गोस्वामी को दिया कि आपके लिए। तो वहां ना दो डाकू भी थे, उन्होंने कहा अरे बहुत माल है यार, और हमने सुना है इस व्यक्ति को पैसे का कुछ लेना देना भी नहीं है, क्या चलो कुछ ना कुछ खेल खेलते हैं हम। तो जब ये सारे परफॉर्मेंस जब ओवर हो गई सब, जब गीत गोविंद और को सुनाना और बाकी जो कार्यक्रम थे जब ओवर हो गए, उसके बाद ये दो दोनों चोर ये पहुंच गए, डाकू थे दोनों, ये पहुंच गए और बोले Srila Jayadeva Goswami से कि देखिए इतना सारा खजाना है, आप कहाँ लेकर के जाएंगे अकेला, इतना उठाना भी तो मुश्किल होता है, इन सेवकों को थोड़ा चांस दीजिए ना, हम लोग उठा लेंगे आपके लिए, हम ले चलते हैं आपके घर की ओर, चलिए ना। तो Srila Jayadeva Goswami ने कहा उठा लीजिए आप, बहुत बढ़िया बात है, उठा लीजिए। तो इन्होंने उठा लिया। अब चल के चलते चलते जब ये जंगल की ओर जब पहुंच गए थे, जंगल में पहुंच करके इन्होंने क्या किया, सारा खजाना ले लिया और जयदेव गोस्वामी के हाथ काट दिए और उनको कुएं में डाल दिया। लेकिन Srila Jayadeva Goswami बिल्कुल भी इसमें दुखी नहीं हुए। वो जिस प्रकार से भगवान का नाम, भगवान की कीर्ति का गुणगान कर रहे थे, वो वैसे ही करते रहे। और ये ही एक शुद्ध भक्त की पहचान होती है। लाइक प्रभुपाद जी लिखते हैं Bhagavad Gita के अंदर, the greatness of a man is known by how he responds to provoking situations. उत्तेजनात्मक स्थिति में हम कैसे कार्य करते हैं, हम कैसे प्रतिक्रिया देते हैं, इससे एक महान व्यक्ति की बात पता लगती है। बड़ी-बड़ी बातें बोलने वाले हो सकता महान हो, हो सकता ना हो सकता ना भी हो, लेकिन प्रोवोकिंग सिचुएशन में, उत्तेजनात्मक स्थिति में, तब मेरा खून उबलता है कि नहीं उबलता, मेरी बुद्धि उबलती कि नहीं उबलती, ये बात पता लगती है। तो Srila Jayadeva Goswami इसका उत्तम उदाहरण है कि जब उनके हाथ भी काट दिए गए, उनको कुएं में डाल दिया गया, इवन then वो भगवान का गुणगान करते रहे, क्योंकि वो जानते कि जो होता है मेरे प्रभु की इच्छा से होता है, जो होना है वो मेरे साथ मेरे प्रभु अच्छा ही करेंगे। बाहर की दुनिया में हो सकता है जो होता है अच्छा ना हो, लेकिन भक्त के जीवन में जो भी भगवान करेंगे वो अच्छे के लिए ही करेंगे। तो ये बात का बड़ा विश्वास था उनको। तो वहां पर ही बैठ करके वो गीत गोविंद गा रहे थे जगन्नाथ जी की खुशी के लिए जब कुएं में थे। अब ये जो दो डाकू थे ये पहुंचे एक बार राजा के पास। राजा ने एक बड़ा कार्यक्रम आयोजित किया तो वहां पहुंच गए। ये कलाकार के तौर पे पहुंचे कि वहां पर कहीं ना कहीं कोई ना कोई लाभ देख लेंगे, कहीं ना किसी न किसी को लूटने का कोई ना प्रयोजन बना लेंगे वो। वहां पे देखा उन्होंने जयदेव गोस्वामी भी हैं और वो ताली बजा रहे हैं और गीत गोविंद गा रहे हैं। कहते, अरे यहां पे कैसे? और राजा ने जो है इन दो डाकुओं को पुरस्कृत भी किया कि हमारे यहाँ बड़े अच्छे आर्टिस्ट आए हुए हैं, ये दोनों आर्टिस्ट हैं, इनको पुरस्कृत किया जाए, और इनका, इनका नाम रेकमेंड किया है जयदेव गोस्वामी ने। अरे हमने जिसके हाथ काटे उसने हमारा नाम रेकमेंड भी कर दिया कि हम बड़े आर्टिस्ट हैं, अरे हम तो डाकू हैं, कमाल ये एकदम भोंदू है ये भी। <laughs> तो उन्होंने वो सारा सामान इकट्ठा भी कर लिया। कहते हैं अच्छा ये जयदेव नाम का जो व्यक्ति है ये कब से जानते हैं? कहते हैं हम बहुत पहले से जानते हैं, हम तो बहुत समय से जानते हैं इनको, झूठ बोला वहां पर भी। ठीक है, तो इस प्रकार से ये जब जा रहे थे तो जा रहे तो हुआ क्या, ये तभी भी आलोचना ही कर रहे थे दोनों के दोनों। जयदेव गोस्वामी जी की दोनों आलोचना ही करते, क्या आता है क्या ये भी क्या आदमी बताओ, लेकिन इसके हाथ वापस कैसे आ गए पता नहीं कैसे आ गए, लेकिन कुछ भी हो, लेकिन निंदा कर रहे थे। वहीं के वहीं धरती फटी, उसमें दोनों समा गए, धरती बंद हो गई। तो इसलिए अगर हमें सोचें कि अगर कोई अपराध करता है, अब वो तो अपराध करके घूम रहे हैं, क्या हुआ उनका, कुछ नहीं हुआ उनका, हमने तो बताया था अथॉरिटी को, कोई एक्शन नहीं लिया गया। नहीं सर, एक्शन होता है, एक्शन होता है, कब होता है, कैसे होता है, ये ठाकुर जी जानते हैं। एक्शन होता है, एक्शन पैक्ड है हमारे ठाकुर जी। तो इसीलिए ये नहीं सोचना चाहिए कि उसको तो सजा मिली नहीं, उसने अपराध किए, मिलती है सजा। कैसे मिलती है, कब मिलती है, सूक्ष्म तरह से मिलती है, कैसे मिलती है, मिलती है। लेकिन तो इस प्रकार से दोनों डाकू थे, ये धरती फटी, उसमें समा गए, धरती बंद हो गई। ये जगह ऐसा मेंशन आता है कि वहीं की वहीं जल के राख हो गए, वहीं की वहीं जल के राख हो गए। तो इस प्रकार से Jayadeva Goswami, Shri Jayadeva Goswami was very mystical personality. हालांकि वो इस बात को अभ्यास नहीं करते थे, इस बात को प्रस्तावित नहीं करते थे, इस बात का एडवर्टीजमेंट नहीं करते थे कि इस प्रकार की शक्तियां भी हैं उनके पास, लेकिन भगवान के शुद्ध भक्तों के पास शक्तियां तो होती हैं। और अपनी आखिरी सांस, अपने आखिरी समय में भी उन्होंने आखिरी श्लोक लिखा गीत गोविंद का, और उसके अंदर भी उन्होंने गुणगान किया है गीत गोविंद का, कि गीत गोविंद जो मैंने लिखा है ये वास्तव में कैसा है। तो आखिरी में बता रहे हैं Srila Jayadeva Goswami कि वास्तव में जो गीत गोविंद है ये तो मदिरा से भी ज्यादा श्रेष्ठ है। ये मदिरा से श्रेष्ठ इसलिए है क्योंकि मदिरा से नशा तो आता है, लेकिन कुछ समय के बाद ये नशा फिर उतर भी जाता है। लेकिन ये गीत गोविंद ऐसा है कि एक बार इसका नशा किसी को लग जाए तो ये नशा फिर बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है, बढ़ता रहता है, और जितना नशा और बढ़ता है उतनी इसके लिए प्यास और बढ़ जाती है, और जितनी उस प्यास को बुझाने के लिए गीत गोविंद का आस्वादन होता है उतनी प्यास और अधिक बढ़ जाती है। तो इस प्रकार से जो गीत गोविंद है ये तो मदिरा से भी ज्यादा श्रेष्ठ है। ये जो मेरा गीत गोविंद है ये चीनी से भी ज्यादा श्रेष्ठ है, क्योंकि इसका आस्वादन करने के बाद चीनी कड़वी लगती है। चीनी का कोई आस्वादन करे तो चीनी सबसे मीठी लगी, लेकिन गीत गोविंद का आस्वादन करने के बाद चीनी है ये भी कड़वी लगती है, तो इसलिए चीनी से भी ज्यादा श्रेष्ठ है। जो ये गीत गोविंद है ये दूध से भी ज्यादा श्रेष्ठ है, क्यों? क्योंकि दूध जो है अगर वो पड़ा रह जाए तो दूध खराब हो जाता है, लेकिन गीत गोविंद कितने समय में आप कितनी बार भी इसको आस्वादन करें, लेकिन, लेकिन गीत गोविंद कभी भी इसका क्षय नहीं होगा। दूध जो है उसमें विकार आ सकता है, लेकिन इस गीत गोविंद के अंदर कभी भी विकार नहीं आने वाला, तो इसलिए ये दूध से भी ज्यादा श्रेष्ठ है। ये आम से भी ज्यादा श्रेष्ठ है। अगर पका हुआ आम होता है उससे भी ज्यादा श्रेष्ठ है, क्योंकि आम के साथ क्या होता है, एक समय होता है जब आम पका हुआ नहीं होता, कच्चा आम होता है, कच्ची अम्बी के रूप में होता है वो, तो इतना स्वादिष्ट नहीं होता, खट्टा खट्टा होता है वो। बाद में जाकर के आम मीठा होता है, और जब वो मीठा हो भी जाता है तो भी उसमें छिलका भी होता है, उसमें अंदर बीज भी होता है। लेकिन ये गीत गोविंद एक ऐसा अमृत, अमृत से भी ज्यादा है वास्तव में, लेकिन आम से भी ज्यादा है ये। क्यों? क्योंकि आम में तो फिर भी बीज है, छिलका है, इसमें ना तो बीज है ना छिलका, यानी कि इसमें कुछ रिजेक्ट करने के लिए नहीं है। फल के अंदर ये दोनों रिजेक्ट करने वाली चीजें हैं, छिलका और बीज, लेकिन गीत गोविंद के अंदर कुछ भी रिजेक्ट करने के लिए है ही नहीं। ये तो कॉन्सेंट्रेटेड पल्प है, अमृत से भी ज्यादा वास्तव में, लेकिन ये आम से भी ज्यादा है। और ऐसा कोई समय नहीं था कि ये पका हुआ नहीं था अब जाके पका है, ये शुरू से पका हुआ है, इसलिए आम से भी ज्यादा श्रेष्ठ है। ये स्त्री से भी ज्यादा श्रेष्ठ है, क्योंकि स्त्री जो है शुरू शुरू में बहुत आकर्षित करती है किसी को। हो सकता है कोई व्यक्ति स्त्री का के साथ भोग भी कर ले, आनंद भी पाले, लेकिन उसके बाद बहुत कष्ट पाता है। वो कहते हैं यार ये गलत डिसीजन ले ले, लेकिन अब तो फंस गए यार, अब तो मर गए यार। अब वो स्त्रियां जो है वो पुरुष के लिए सोच सकती हैं कि भाई ये सोचा था ये हैंडसम है, बड़ा गुड लुकिंग है, लेकिन ये तो खच्चर है, बेकार है, गधा है। तो इसीलिए अपोजिट जेंडर का संग करके कुछ समय अच्छा लगता है, लेकिन है तो वास्तव में चमड़े का थैला ही होता है। चमड़े को थैले को कितना खरोचे कितना निचोड़े, बेकार ही है अल्टीमेटली। तो इसलिए पर स्त्री या पर पुरुष का जो भोग है उससे भी ज्यादा श्रेष्ठ है वो गीत गोविंद है। उसके बाद फाइनली ही सेज अमृत। वास्तव में ये तो अमृत से भी ज्यादा है, क्योंकि अमृत है वो किसी को जन्म मृत्यु के चक्र से निकाल सकता है, उसको इमॉर्टल बना सकता है, लेकिन कृष्ण प्रेम नहीं दे सकता अमृत। लेकिन मेरा जो गीत गोविंद है, ये गीत गोविंद जो ठाकुर जी की कृपा से प्रकाशित हुआ है, ये गीत गोविंद कृष्ण प्रेम दे सकता है, इसीलिए अमृत से भी ज्यादा श्रेष्ठ है। तो ये आखिरी पंक्ति है, आखिरी श्लोक है जो कि Srila Jayadeva Goswami ने कंपोज किया गीत गोविंद की, की प्रशंसा में, कि किस प्रकार से गीत गोविंद जो है वो कितना दिव्य है। तो इस प्रकार से आज हमने कुछ चर्चा की कि किस प्रकार से Srila Jayadeva Goswami का जीवन बहुत ही दिव्य था, और चंडीदास के जो सॉन्ग्स हैं वो बड़े प्रिय थे। उसी प्रकार से Srila Jayadeva Goswami के जो सॉन्ग्स थे वो भी महाप्रभु को बहुत प्रिय थे, विशेष रूप से Geet Govind was very very dear. और गीत गोविंद जो है जब इसको पब्लिश करने की बात आई थी तो भक्ति सिद्धांत ठाकुर से भक्ति ठाकुर जी ने कहा था दो कॉपी पब्लिश करना, एक तुम्हारे लिए एक मेरे लिए, क्योंकि बहुत ही उच्च कोटि का ये, बहुत ही गहरा है, बहुत ही इसोटेरिक है। पर निश्चित रूप से अगर गुरुजनों का आशीर्वाद हो, उनके सानिध्य में रह करके अगर उनकी अनुमति से कोई पढ़ना चाहे तो पढ़ सकता है, लेकिन बहुत ही सुपर डुपर स्वीट है आ, ये गीत गोविंद। तो जगन्नाथ जी को बहुत प्रिय था, Srila Jayadeva Goswami जी की भक्ति की अभिव्यक्ति थी ये, और आज उन्हीं Srila Jayadeva Goswami का आज तिरोभाव दिवस है, तो उनसे हमें कृपा की याचना करनी चाहिए कि जिस तरह से उनका वो रसास्वादन करते थे भक्ति का, तो उसी प्रकार से हम भी भक्ति के रस का आस्वादन कर सकें और भक्ति में आगे बढ़ सकें, अपने जीवन को सफल कर सकें, प्रभुपाद जी कृपा को आकर्षित कर सकें। हरे कृष्णा। तो किसी को प्रश्न है या कोई विवेचना को देना चाहें? जीता प्रभु जी, मोहन बाबा प्रभु जी और any other senior devotees here. हाँ यस प्रभु।
हरि बोल।
हाँ हाँ यस यस हाँ हाँ हाँ।
मानने वाले के सामने कहता है कि ब्राह्मणों को जनरल मृत्युदंड तो नहीं है।
हाँ
तो ये <laughs> थोड़ी समझ में नहीं आ रही कि राजा ने धड़ाक से मृत्युदंड कैसे घोषित कर दिया।
हाँ, ऐसी भगवान क्या है, भगवान समझ में नहीं आते, भगवान दिल में आते हैं, भगवान समझ में नहीं आते।
हो गया।
तो वास्तव में जो जगन्नाथ जी हैं, अब उनका जो राजा होगा, जो उनकी देखरेख कर रहा होगा, राजपाट संभाल रहा होगा, ये कोई साधारण राजा तो होगा नहीं, ठीक है ना। और ये डिसीजन भी जो है राजा के अंदर प्रेरित किसने किया? भगवान ने किया। जो भगवान के शुद्ध भक्त होते हैं उनकी प्रेरणा जो है कहाँ से आती है? ये स्वयं भगवान से आती है वास्तव में। तो इसीलिए ये प्रेरणा आना कि मृत्युदंड होगा, ब्राह्मणों को, ब्राह्मणों को प्रार्थना करना, और फिर ये बात को रिवील होना कि वास्तव में गीत गोविंद गाना ये कोई सहजियाज्म नहीं है, ये गीत गोविंद जो है जयदेव गोस्वामी जी की प्रेम की अभिव्यक्ति है। तो इस बात को हाईलाइट कैसे किया जाए? अच्छा, भगवान किन के साथ लीला करेंगे? इन भक्तों के साथ ही करेंगे। इनको मृत्युदंड बोल देना होगा नहीं, लेकिन फिर मेरे द्वारा प्रकाशित होगा कि गीत गोविंद सुनाया जाना चाहिए। तो ये भगवान की इच्छा से होता है वास्तव में। इसलिए तो राजा है, शुद्ध भक्त है, मृत्युदंड कैसे दे सकते हैं? हाँ दे सकते हैं, भगवान की इच्छा से दे सकते हैं, लेकिन मृत्युदंड एग्जीक्यूट नहीं होगा, लेकिन ये भी भगवान की इच्छा से ही होगा। सो इस तरह से दिव्य होती हैं भगवान की लीलाएँ, अचिंत्य होती हैं। ठीक है जी, और कोई प्रश्न है किसी का? यस,
Hare Krishna.
हाँ yes, Vishwanath Prabhu ji,
You're you're really narrating from the heart. Thank you very much. It was it was it was very heart-rending for me also.
thank you.
एक प्रश्न था कि Srila Jayadeva Goswami के डिसअपियरेंस पास टाइम या उनसे अनुबंधित कुछ है, और दूसरा एक जयदेव गोस्वामी जब राजा के दरबार में थे ऐसा कोई वर्णन भी आता है, तो उस समय महारानी ने कुछ ऐसे खेल खेला कि इनकी वाइफ को बोला कि आपके पतिदेव गुजर गए, तो एक क्षण के लिए भी, तो maybe you can say that pastime once, will be nice.
हाँ
We want to hear.
ना, you say the person, that's a beautiful pastime.
No, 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 you, we want to hear from you.
Actually हुआ क्या था कि ना, Srila Jayadeva Goswami की, अ, की जो, अ, वाइफ है उनकी सिस्टर थी, तो उनके हस्बैंड जो है जब गए तो उनकी wife she also left the body, तो ये माना गया कि ओके सती थी। तो सबने कहा कि ओके सती हैं तो बहुत ही महान बात है, सती हो गई वो तो बहुत बड़ी बात है, सती हो गई वो।
ठीक है भाई वो।
तो पद्मावती ने कहा ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है सती हो जाना, ये कोई ब-, वास्तव में तो अगर पति अगर प्राण छोड़े तो पत्नी को तो तुरंत प्राण छोड़ देने चाहिए, तो छोड़ दिए तो ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, वास्तव में ऐसे ही होना चाहिए, कोई something, this not something extraordinary. पति ने प्राण छोड़ दिए तो सेवा तो पति ही करती थी, तो प्राण छोड़ देना ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। तो ये बात जब रानी को पता लगी कि अरे अरे कोई सती हो गई तो बहुत बड़ी बात है, लेकिन पद्मावती इसको इतना बड़ा मान नहीं रही। तो उन्होंने कहा अच्छा चलो इन्हीं का टेस्ट लेती हूँ मैं। तो टेस्ट लेते हुए बताया कि ना, उन्होंने बोला कि ना वो जयदेव गोस्वामी ना, उन्होंने प्राण छोड़ दिए उन्होंने।
जैसे ही उन्होंने सुना पद्मावती ने, वहीं के वहीं पद्मावती ने प्राण छोड़ दिए कि मेरे अच्छा मेरे पतिदेव नहीं रहे तो वहीं प्राण छोड़ दिए। अब ये बात जो है जयदेव गोस्वामी को पता लगी, कहते हैं अच्छा तो मतलब आपने ये परीक्षा लेने के लिए कि मेरी पत्नी में इतनी पवित्रता है कि नहीं है, आपने ऐसा किया, आपने ये तो बहुत ही अनुचित कार्य किया आपने। तो बड़ा पश्चाताप हुआ रानी को, और उन्होंने क्षमा मांगी, उन्होंने कि नहीं मेरे, मेरे से गलती हो गई, ऐसा नहीं करना चाहिए था, लेकिन अब पत्नी वापस आ जाए आपकी, मैं चाहती हूँ कि बहुत बड़ी संत थी, मेरे से अपराध हुआ, मुझे क्षमा कर दीजिए। तो उन्होंने जो पत्नी जो पड़ी थी तो उनके चरणों को लेकर के अपने स-, सर पे लिया, उन्होंने कि क्षमा कर दीजिए कि मैंने परीक्षा लेने के लिए मैंने ऐसा किया। वाकई में पद्मावती तो बहुत शुद्ध है, पवित्र है, लेकिन वो वापस कैसे आएंगी? Srila Jayadeva Goswami ने कहा वापस आएंगी, प्राण भरने वाला है सबके जीवन में, वो है गीत गोविंद। तो गीत गोविंद का उनके पत्नी के कान में जब पाठ किया Srila Jayadeva Goswami ने, तो उनकी पत्नी फिर से रिवाइव हो गई and she was back in life. But thank you Roji for reminding this pastime. Actually I skip this. Thank you, so kind of you, thank you, mercy mercy.
जब जयदेव गोस्वामी जी का हाथ उन्होंने कुएं में डाल दिए तो उन्होंने क्या भगवान आके निकाले उनको, कैसे निकले बाहर?
भगवान आके निकाले, आप तो निकाले नहीं, मैं भी निकाला नहीं, तो कौन निकाले फिर? भगवान निकाले। हाँ जी, हाँ हाँ आ गए, बिल्कुल आ गए, वापस आ गए।
उनके हाथ आगे थे।
यहाँ भगवान के भक्तों का देखिए कुछ नहीं जाता, तो भगवान के भक्त हैं उनका सब वापस आया था। जैसे संपाति, संपाति के पंख जल गए थे, लेकिन जले हुए पंखों से उन्होंने सिर्फ जो वानर सेना की वो इंडिकेट किया कि ना लंका की ओर वहां उस तरफ गए हैं, सीता मैया को लेकर के रावण उस तरफ गए, एक जले हुए पंखों से किया। जब ये किया तो सम, जो संपाति थे उनके पंख आ गए वापस। जो अभी भगवान का शुद्ध भक्त ना भी बना हो, अगर इवन then वो भगवान की सेवा कर दे, जो भी अपूर्णता है मेरे जीवन में उससे भी अगर सेवा करे तो जीवन पूर्ण हो जाता है उस व्यक्ति का। तो भक्तों का तो जीवन में तो पूर्णता ही पूर्णता है, राइट। तो इसीलिए जो जाएगा उनका वापस आ भी जाएगा, किसी की आंख जाएगी आंख वापस भी आ जाएगी, किसी का हाथ जाएंगे हाथ वापस भी आ जाएंगे। तो भक्तों के जीवन में कुछ ऐसा नहीं कि हमेशा के लिए चला जाएगा ना, ऐसा कुछ नहीं है। हाँ, अनर्थ हमेशा के लिए चले जाते हैं, वो वापस नहीं आते।
इस विषय में जो मैंने पढ़ा कुछ है तो वो इस तरह की घटना है कि वो चार डाकू थे और जयदेव गोस्वामी तो धन में कुछ आसक्त थे नहीं, लेकिन तो भी उन्होंने अपनी तरह समझा तो उनका धन छीन लिया और एक सूखे कुएं में उनके हाथ और पैर दोनों काट दिए थे।
जी जी प्रभु जी जी, हाँ जी हाँ जी
दोनों पैर काट करके उनको डाल, डाल दिया था। और ये जैसे आपने बताया कि संत होकर के वो मतलब भजन कर रहे थे, तो वो राजा लक्ष्मण सेन या जो भी हो वहाँ पर आए थे शिकार खेलने के लिए वन में, और प्यास लगी थी तो खोज रहे थे पानी कहाँ मिलेगा, तो कोई कुआं हो तो पानी खोजें। तो सैनिक लोग जब आए तो देखा कुआं तो सूखा है, लेकिन एक व्यक्ति जो है भजन गा रहा है, उसके हाथ पैर कटे हैं। तो राजा लक्ष्मण सेन ने जब इनका देखा कि ऐसा हाथ पैर कटे तो भी हाँ, खुश होकर के भजन कर रहे हैं। तो उनको निकलवाया और फिर अपने राजा का जो है अपना अपना जो है अपना गुरु बना लिया, राजा ने अपना गुरु बना लिया और इस प्रकार से ये वहाँ पर थे। तो जब राजा ने नगर में जो है पूरे नगर को भोजन कराया, कोई विशेष उत्सव था, तो उसमें ये चार जो बदमाश थे ये भी आए थे भोजन करने के लिए। तो जयदेव गोस्वामी जब देख रहे थे तो इनकी जयदेव गोस्वामी की जब नज़र पड़ी तो हाथ पैर तो कटे थे जयदेव गोस्वामी के, और उन्होंने जो है मतलब राजा से कहा कि चार लोग जो है ये हमारे विशेष मित्र हैं और इनको जो है कुछ विशेष ज़्यादा धन दिला दीजिए। तो जयदेव गोस्वामी का ये विचार था कि इन धन में इनकी इतनी आसक्ति है, इन्होंने मेरे हाथ पैर काट दिए थे, तो उनको जितनी धन की आवश्यकता है पूरी कर दी जाए ताकि ये सब ऐसे गलत काम ना करें। तो जयदेव गोस्वामी ने कहा कि हमारे विशेष ये जो है मित्र हैं, इनको दिला दीजिए। तो इनको जो है जितनी इच्छा थी धन दिला दिया और राजा ने चार सैनिक और भी दिए इनकी रक्षा के लिए कि इनको सुरक्षित ले जाएं। जयदेव गोस्वामी की आज्ञा से कि भाई इनके साथ कोई ऐसा ना करे। तो वो चार सैनिक जो है वो सब धन लिए थे अपने हाथ में और इनसे जो है वो पूछने लगे कि भाई तुम्हारा जो है इन राजा के जो गुरु हैं इनके साथ तुम्हारा ऐसा कैसे संबंध हुआ जो कि तुम्हें इतना मतलब वो आ, चाहते हैं, तुम्हें इतना धन दिलाया। तो वे जो चार जो दुष्ट थे उन्होंने फिर भी उल्टा बोला और उन्होंने क्या बोला कि ये व्यक्ति जो है बहुत अपराधी है और किसी राजा के राज्य में जब ये कर्मचारी था इसने कोई ऐसी गलती की कि हमें आदेश मिला कि इसकी हत्या कर दें, तो हम जो है जंगल में लेकर ले जा कर के इसके हाथ पैर काट दिए थे और इसके जीवन की रक्षा कर दी थी। तो इस तरह से ये हमारा जो है एहसान मानता है। और इस तरह से जयदेव गोस्वामी की उन्होंने निंदा की और पृथ्वी देवी जो है भार सहन नहीं कर पाती, झूठ बोलने का भार, झूठ बोलने वाले का भार सहन नहीं कर पाती। और फिर इतना झूठ और एक वैष्णव, और जो वैष्णव इनके लिए इतना कर रहा है, इनके पक्ष में कर रहा है, और इन्होंने इसके हाथ पैर काट दिए, तो पृथ्वी भार सहन नहीं कर पाई। तो इतने भारी हो गए कि पृथ्वी फटी और धंस गए, हैं, समाप्त हो गए। और ये, ये जो चार सैनिक थे इनको कुछ समझ नहीं आया कि उन्होंने ऐसी बात बोली जयदेव गोस्वामी के बारे में और धरती में चले गए, तो कुछ समझ में नहीं आया। धन वापस लेकर के आए राजा के पास और बोले कि हमें समझ में नहीं आया, उन्होंने ऐसी बात बोली और धरती फटी और चले गए, आ गए, अब क्या इसका रहस्य है? तो राजा ने जो है जयदेव गोस्वामी से पूछा कि इसका क्या रहस्य है, उन्होंने आपके बारे में ऐसी बात बोली। तो जयदेव गोस्वामी फिर पूरी बात बताई कि ऐसी बात है कि मैंने तो यही सोचा था कि इनका जो है मतलब आ, स्वभाव बदल जाए, हाँ, और ये सुधर जाएं, इसके लिए मैंने ऐसा किया था और मैंने ऐसा किया था। उस समय राजा ने देखा कि जयदेव गोस्वामी के हाथ पैर भी पुनः वापस आ गए। तो भगवान ने मतलब जयदेव गोस्वामी को निर्दोष सिद्ध करने के लिए ऐसा किया कि जयदेव गोस्वामी के, के, के सामने उनके हाथ पैर वापस आ गए। हरे कृष्णा।
ओह जय हो, thank you, thank you Prabhu ji. इतना डिटेल मेरे को पता नहीं था। Thank you so much Prabhu ji, thank you very much. Hare Krishna. Time, time हो चुका है, ऑलराइट, तो यहीं पे हम विराम देंगे। श्री जयदेव गोस्वामी जी की जय, श्री जयदेव गोस्वामी तिरुभाव महामहोत्सव की जय, श्री प्रभुपाद की जय। हरे कृष्णा।